पढ़ागाची का दूसरा हिस्सा एक टाइम में उतना ही दो जितना बच्चे को उस स्टेज पे हजम होता है Parents और Teachers Teachers specifically parents के pressure में और course complete करने के pressure में आ जाते हैं otherwise teachers समझदार हैं हमारे वो ऐसा नहीं करेंगे पर हमारा course ऐसा है जो हमें force करता है तो हम क्या करते हैं यदि बच्चों ने बहुत अच्छे से कर लिया तो हम थोड़े और उत्साहित हो जाते हमें लगता है अभी तो यह फर्टाइल इस वक्त बना हुआ है स्वाइल थोड़ा सा और डाल दो आपने लर्निंग तेओरी में पढ़ा है कि यदि इस वक्त पे एक चीज दी है तो उसके बाद एसिमिलेशन के लिए ग्रैस्पिंग के लिए गिव सम स्पेस दूसरे देशों में खास करके जपान का जो केस आपने पढ़ा होगा पीछे बहुत आया था वाटसएप पे भी बहुत वो सर्कुलेट हुआ के हर एक पीरियड के बाद पांच मिनट का रिलेक्सेशन देते हैं पीरिलेक्सेशन व्या चिल्डर आरास्ट टो जेर आइस और फिर बोला जाता है कि आप जो है वह बाहर की आवाजह चुनें आप दूर की आवाज सुनें आप जो है सांस लंबा लें और दीरे-दीरे-दीरे वह पांच मिनट में बच्चा जो है उस चीज से डिसकनेक्ट ह जाता है जो अभी सीखा तो वो अपना काम हो रहा है पीछे जो CPO है उसमें वो सब चल रहा है और बचा जो है रिलेक्स हो रहा है और फ्रेश हो रहा है उसके बाद उनको कोई दूसरी तरह की एक्टिविटी दी जाएगी जैसे खाने में होता है क्या करेंगे यह दी बहुत जैदा है अच्छी सबजी बनी है और आपने दो बार लेली लालच में आके जैसे शादियों में हो जाता है सब कुछ इतना सुन्दर लगता है तो वो हम ये कड़ची भी डाला वो कड़ची भी डाला वो भी डाला चोड़ें क्या और फिर सूस्त भी है दुबारा उस सीट पर से उठके भी नहीं आना है तो सोचते है एक ही बारे में ले चलते हैं सब और बैठके खाएंगे और फि ही हम लोग करते हैं रोज हम इतने आतूर हो जाते हैं जैदा खिलाने के लिए जैसे मां घर में खिलाती है आपका पेट नहीं ले रहा है फिर भी खिला देते हैं तो उसके बाद क्या होता है जो पहले खाया था जिससे आपकी सेहत बनती वो भी खराबी करेगा और आपको यह रहेगा चूरन ओरन कुछ ले और जल्दी से कुछ हो ताकि कमफर्टेवल सवेरे तक मुश्किल होएगा दर्वाइस तो वो जो अच्छा अनुभव है स्वाद का वो भी हम ओवर्लोड करके खराब कर सकते हैं सेम इस विद्व लर्निंग और डिवलपमेंट नीदर लर ओने में जितना टाइम चाहिए चाहिए कि दही जमने में जितना टाइम चाहिए चाहिए फिर्ण प्लीज सी से सिद ना डरें कि आपने ड्रामा कषग और दिया आज आपने आर्ट में ड्रॉइंग कर ई तो मेरा मैस का यह concept पूरा कैसे होगा I tell you, if you leave your children with that experience and that much knowledge, there are much more chances, rather there are sure chances, कि बच्चा कल उसे बेहतर तरीके से कर पाएगा, बजाए इसके कि आज आपने उनको इतना सब कराया और पूरा जोर लगाया, और उसके बाद बच्चे वो नहीं सीख पाए जो उनको सीखना चाहिए था, और कल आप ये क्रिब करोगे, इनके साथ कितना सिर्ख पाई कर लो, इनके साथ कितना मेहनत कर लो, ये कभी नहीं सीखेंगे, और बोल भी देते हैं हम चिड़ करके और गुस्से में आके, तुम्हें ये कुछ समझाने वाला नहीं, सब जो मैंने कराया था, वो भूल गए, बट, मिस्टेक किसकी है, हमारी, हम जैदा दे रहे हैं, नौ, तीसरी चीज़, पहले बात हमने क्या कही, कि बच्चे का जो रोज मर्रा के एक्स्पिरियंसेस हैं, और उसको आर्ट के मार्धियम से जिंदा करना और उसके साथ लर्निंग को जोडना, न्यू कंसेप्ट को, दूसरा हमने क्या किया, simple and small quantity, जित्ती उस दिन जानी चाहिए, उसके बाद, space to assimilate, to digest, ठीक है, यहां तक clear हो रहा है, तीसरी बात, जो हमने ये दो स्टेप में किया, उसके बाद, तीसरी चीज़ है, जिसे मैं reinforcement में लेते हूँ, मैं सारे चितने हमारे learning theory में 8-10 point लेते हैं, उन सब को इन 3 में समा देते हूँ, तीसरे को मैं लेती हूँ, reinforcement, learning में वो ही चीज़ें हम सब को, बच्चों को छोड़ो, हम सब को भी याद रहती हैं, जिनका समय समय पे जाड़ पोँच होती रहती है, तो मैं अपनी किताबों में भी ये कमी देख रही हूँ कि जो first year में हमने 6 concept दे दिया, फिर हम second year में, यानि के दूसरा कक्षा में भी वोई concept को लेकर के चल रहे हैं, तो इससे अच्छा होता कि हम पहली कक्षा में तीन ही concept रखते, उसी के इर्दगिर्द सारी जो है, वो activities रखते और अगली concept उसके आधार पर चलती, तो हमने addition 1 में भी कर लिया और addition 2 में भी चल रहा है, तो यहां बहुत जल्दी हम करते हैं, बट हम अपनी इन किताबों को भी हमारे कोई exams ऐसे नहीं होते हैं, हम चाहें तो इन चीजों में थोड़ा सा आगे पीछे कर सकते हैं, नोबडी विल अबजेक्ट, specially up to class 3, तो आप यह देखें कि यह जो reinforce करना है, reinforce करने के लिए, जो पूरवग्यान टेस्टिंग के लिए भी आप चीजें करते हैं, reinforcement के लिए आप कुछ icebreakers प्लान करें, icebreaker का मतलब है कि वो बच्चे को यह नहीं लगना चाहिए, कि मैं कुछ पढ़ा रहे हैं, सर कुछ पढ़ा रहे हैं, वो ऐसा होना चाहिए कि आपने खेल उनको दिया खेलने के लिए, कुछ करने के लिए दिया, पर आपका ध्यान, क्योंकि आपका objective अलग है, बच्चे खेल रहे हैं, आपका objective है यह जानना किस किस बच्चे को ठीक से समझ आ गया, किस को समझ नहीं आया है, अब हो सकता है, यदि हमने fraction को ही टेस्ट करना है, तो fraction को टेस्ट करने के लिए, आपने quick activity एक करी, ड्रॉइंग की, और उसमें ड्रॉइंग में, अपनी copy में इबच्चे बनाएं, ड्रॉइंग शीट की जरूरत नहीं होती है, पैन या pensell से उस पे काम कर सकते हैं, आप ये कहें, कि आपने अपने दोस्तों के साथ, आज Ăज लन्च टाइम, यदि लन्च से पहले है तो, दोस्तों के साथ अपने घर से लाई हुई चीज को बांटना है, यदि आपने बांटना है, तो जो चीज आप लेके आए हैं एक मिनट के अंदर अंदर आपने उसके ड्रॉइंग बनानी है और आपने ये बताना है कि आप कौन से पांच दोस्तों के साथ है से बांटोगे बस इतना ही गेम अब क्या है कि इसमें बच्चे को बांटना एक चीज लाए है और उसको पांच हिस्सों में बांटना है कल आपने पांच ग्रॉप में बांटा था आज पांच दोस्तों के साथ खाने की चीज को बांटा हो सकता है चपाती हो कल हमारे टीचर्स ने उदारन भ सकती है let it be anything जो जो वहां के बच्चों को सुविधा से मिलती है चना है कुछ भी है बच्चा सोच रहा है परपस यह नहीं उसने actually कितना बांटा actual हमारे लिए यह है learning का हिसा यह है कि बच्चे ने उसे अपने पांच दोस्तों के साथ पांटने के लिए सोचा तो आप उसके बाद यह कहेंगे आपको याद है कल भी हमने fraction करा था जिसमें एक चीज को पांच में बाटा था तो कैसे लिखा था अब लिखे नहीं दिखा रहे हो कैसे लिखा था लेट देम तिंग गलत भी कर रहे हैं कोई बात नहीं अब जो आप बना के दोगे उसके उपर आप वही लिखोगे एक पुरा जत्ता और पांच में बाटा है तो बटा पांच और वो हमारा आपके आज की गेम है गेम हो गया बच्चे का हो गया रीइनफोर्समेंट हो गया अब ये उधारण मेरा है हो सकता है इसमें रासुत ना ना हो पर जब आप अपनी तरह के उधारण में चाहूंगे कि आइस प्रेकर्स हम यहां बैठके बनाएं